दोस्तों, आज के इस video k madhyam से रंगीन पेपर से कुछ इस प्रकार का Fish banana सीखेंगे, जिसको आप देख रहे होंगे कितना ये खूबसूरत लग रहा है और इस क्राफ्ट को बनाना भी काफ़ी आसान है। एंड अपने चैनल पे इसी प्रकार के बहुत सारे कंटेंट हम अपलोड करते रहते हैं। यदि आप बाकी video नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए। तो video को देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Manikant Manik में। आप इस पूरे video में बने रहिए। सबसे पहले इस क्राफ्ट को बनाने के लिए आप कोई भी कलर का पेपर ले लेंगे। जैसे अभी हम एक वाइट कलर का पेपर रखे हुए हैं, इस पेपर का साइज हमारा ए फोर साइज है। इसको क्या करते हैं, सबसे पहले इस प्रकार से हाफ फोल्ड कर लेते हैं। अब ये जो हमारा पेपर है, इस पेपर में क्या करते हैं, एक कंपास की सहायता से यहाँ से एक सर्कल बना लेते हैं। इस प्रकार से सर्कल बनाने के बाद इसको हम हाईलाइट कर देंगे ब्लैक मार्कर से। एंड कैसे हाईलाइट करते हैं उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ से इतना दूरी ऐसे चलेंगे, फिर यहाँ से ऐसे ऐसे, फिर यहाँ से ऐसे चलेंगे, फिर यहाँ से क्या करेंगे, ऐसे कर देंगे। तो ये हमारा Fish के शेप में बन जाएगा, है ना। तो बस इसी चीज़ को हमको काट करके ये पेज को हटा दे। ये देख रहे हैं कि इसको हम पेपर को कट कर चुके हैं। ये हमारे पास जो पेपर बचा हुआ है, अब इस पेपर में क्या करेंगे, जैसे हम बचपन में पंखा बनाते थे सेम उसी टाइप से यहाँ पे फोल्ड करना है। तो कैसे फोल्ड करेंगे उसको हम लोग देख लेते हैं। एक बार हम इधर से फोल्ड करेंगे, एक बार हम इधर से फोल्ड करेंगे, एक बार हम इधर से फोल्ड करेंगे, फिर एक बार हम इसको पलट के अपोजिट हम फोल्ड करते चलेंगे। यहाँ से फोल्ड करते हुए यहाँ तक हम कंप्लीट फोल्ड कर लेते हैं। तो ये आप देख रहे होंगे कि इसको हम फाइनली फोल्ड कर चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, ये मिडिल का जो फोल्ड आपको नज़र आ रहा है, इसी मिडिल फोल्ड से क्या करेंगे, इस पेपर को ऐसे करके नचा देंगे। एंड यहाँ पे हमको फेविकॉल लगाना है। तो फेविकॉल लगा के क्या करेंगे, इस दोनों पार्ट को हम एक बार में हम चिपका देंगे। तो यहाँ पे हम आराम से फेविकॉल लगाते हैं एंड इसको चिपका देते हैं। तो जैसे ही इसको हम चिपका दिए वैसे ही आपको ये Fish के जैसा लग रहा होगा देखने में। अब हम क्या करेंगे, इसमें आइज हम बनाएंगे। तो आइज बनाने के लिए एक छोटा सा सर्कल हम वाइट पेपर का कट कर लेंगे एंड इसको यहाँ पे चिपका देंगे। लेकिन चिपकाने से पहले क्या करेंगे, आइज को थोड़ा सा हम मार्कर से अच्छे से बना लेंगे, है ना, ताकि देखने में ये खूबसूरत लगे। इस प्रकार से ड्राइंग करना है एंड बीच में आई बॉल बना देना है। तो देख रहे हैं कितना ये खूबसूरत लग रहा है। अब इसी पेज को क्या करेंगे, इस बीच में हम आराम से चिपका देंगे फेविकॉल की सहायता से। इसी के साथ हमारा ये क्राफ्ट हमारा बनके कंप्लीट हो चुका है। आप देखें कि दो से तीन मिनट लगा इस क्राफ्ट को बनाने में और कितना खूबसूरत लग रहा है और कितना आसान तरीके से ये क्राफ्ट को बनाया गया है। अभी बैठे-बैठे हम एक ग्रीन कलर का भी बना रहे थे, तो ग्रीन कलर में भी ये अच्छा लग रहा है। आप कोशिश करेंगे अलग-अलग कलर में भी बनाने का, हो सकता है अलग-अलग कलर में और भी ज़्यादा ये खूबसूरत लगे, है ना। तो हमें उम्मीद है कि आप इस पूरे video को देख करके बहुत कुछ सीखे होंगे एंड बनाने का भी प्रयास करेंगे। फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ नए क्राफ्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।